दोस्तों, बात करने वाले हैं Bihar STET Paper 2 का जो है Admit Card कैसे डाउनलोड होगा और इसके लिए लिंक कब से एक्टिवेट हो जाएंगे, किस लिंक से आपको जो है Admit Card Download करना है, इसको लेकर क्या अपडेट आ चुका है, Admit Card Download को लेकर जो है अपडेट आ चुका है और कब से एग्जाम होगा इसको भी लेकर अपडेट आ चुका है। हालांकि मैंने आप लोगों को पहले से बता दिया था कि पेपर वन का Admit Card जो है आपका इस दिन से इस दिन जारी होगा और उसका एग्जाम इस दिन से चलेगा। इस तरह से मैंने पेपर टू का भी ऑलरेडी पहले आप लोग को अपडेट दिया था, लेकिन एक और नया जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ है। साथ ही साथ इसमें यह भी बताया गया है कि जो सारण जिले में जो भी एग्जाम सस्पेंड हुए थे तो उसको भी लेकर जो है अपडेट आ चुका है कि उनका Admit Card कब आएगा और इनका एग्जाम कब होगा। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए, क्योंकि पेपर वन बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका जो है सारण जिला में पड़ा था एग्जाम, वो रद्द हो गए थे, जितने भी सारण जिला में एग्जाम पड़े थे, तो उनका भी यहाँ पे अपडेट आ चुका है। जानते हैं सारी इन्फॉर्मेशन को। फिलहाल अभी आप यहाँ पे लिंक पे आएंगे ना तो Admit Card Download will start soon का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। लेकिन इससे पहले आपको नोटिस दिखाना चाहेंगे, फिर मैं आपको Official Website बताऊंगा कि कहाँ से आपका जो है Bihar STET Paper 2 और जो सारण जिला का बिहार पेपर स्टेट वन का जो एग्जाम रद्द हुआ है उसका Admit Card आपको मिलेगा और कब से मिलेगा। तो नोटिफिकेशन की बात करें तो फ्रेंड्स देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो है इस एग्जाम को कंडक्ट करता है और इनके द्वारा देखेंगे तो यहाँ पे जो है बिहार स्टेट प्रथम का प्रवेश पत्र निर्गत करने के संबंध में आवश्यक सूचना, यहाँ पे बहुत सारे अपडेट आपको दिए गए हैं, आप यहाँ पे समझिए। यहाँ देखिए लिखा गया है कि ये विज्ञापन संख्या के क्रम में प्राथमिक विद्या शिक्षक पात्रता परीक्षा, सॉरी माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा स्टेट 2024 प्रथम के पेपर टू में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों, यानी जो है ये पेपर टू की बात हो रही है, न कि पेपर वन की। पेपर वन के नीचे में यहाँ पे ऑप्शन दिया गया जिनका एग्जाम रद्द हुआ है, तो यहाँ लिखा हुआ है पेपर टू में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी। पेपर टू में कौन शामिल होते हैं? तो जिनका क्लास ग्यारहवीं और बारहवीं होता है। पेपर वन कौन होता है? तो जिनका नौ और दस होता है। तो इस तरह से होता है, आप लोग को याद होगा। तो यहाँ लिखा हुआ है कि सूचित किया जाता है कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा स्टेट 2024 पेपर टू की परीक्षा 11 जून से 19 जून तक दो पालियों में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी के माध्यम से आयोजित होगी। तो आप सबको एग्जाम डेट पहले से फिक्स है, आप सबको पता है 11 जून से 19 जून तक आपका जो एग्जाम चलने वाला है। ये ऑलरेडी बहुत पहले अनाउंसमेंट हो चुका था और मैंने आप लोगों को वीडियो बना के बताया भी था। अब इसमें लिखा गया कि उक्त परीक्षा का प्रवेश पत्र, मतलब पेपर टू का जो यहाँ पे परीक्षा पत्र है वो जो है Official Website पांच छह दो हजार चौबीस को समिति की जो Official Website है इतना पर अपलोड कर दिया जाएगा। यानी पांच जून को पेपर टू का जो है Admit Card जारी हो जाएगा और पांच जून को आप अपना Admit Card को डाउनलोड कर पाएंगे। Admit Card Download करने के लिए आपको जो है यूजर आईडी के रूप में एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड के रूप में अपना डेट ऑफ बर्थ इस प्रकार से जो है जो यह फॉर्मेट दिया है D D minus M M minus Y Y Y Y ऐसे करके उपयोग करके आप जो अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये हो गया पेपर टू की बात। जैसे ही इसका Admit Card आएगा हम आपको प्रॉपर वीडियो बता देंगे कि कैसे आपको Admit Card Download करना है, स्टेप बाय स्टेप डाउनलोड करके बता देंगे। अगर आप मेरे थ्रू Admit Card Download करवाना चाहते हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पे ना लिखा हुआ है कि सारण जिले में दिनांक 22 मई से 26 मई तक जो भी परीक्षा स्थगित हुई थी, उनका परीक्षा दिनांक 9 जून को पटना जिला मुख्यालय में, यानी जी भी सारण जिला में आप लोग का Admit Card जारी हुआ था सारण जिला के लिए, जिनका 22 से 26 मई तक सारण जिला में जो है स्थगित हो गए थे एग्जाम, उनका जो है पटना जिला में अब उनका एग्जाम आयोजित होगा 9 जून को। सबका 9 जून को आयोजित हो जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है कि निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। उक्त परीक्षा का प्रवेश पत्र दिनांक 3 जून को समिति के उक्त वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। यानी जिनका सारण जिला का स्पेशल एग्जाम रद्द हुआ था, जिनका भी सारण जिला में एग्जाम था 22 मई से लेकर 26 मई तक, उन सबका एग्जाम रद्द हो गया था, तो उनका जो Admit Card होगा वो 3 जून को आ जाएगा समिति की वेबसाइट पे और उनका एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। और उन सबका जो Admit Card आएगा वो बिल्कुल फ्रेश आएगा, उनका नया जो है एग्जाम सेंटर देखने को मिलेगा जो कि पटना जिला मुख्यालय में देखने को मिलेगा। तो आप 3 जून को वेट करिए, हम एक प्रॉपर अपडेट आपको देंगे Telegram के माध्यम से और अपने WhatsApp के माध्यम से। हमारे साथ जुड़ जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, Telegram और WhatsApp का दोनों पे जुड़ जाइए, वहां पे मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा जिसे 3 जून को इसका जो है Admit Card जारी होगा। तो ये फ्रेंड जो है दो अपडेट था सारण जिला को लेकर जिसका एग्जाम रद्द हुआ था 22 से 26 मई तक, और जिनका एग्जाम होने वाला है 11 जून से 19 जून को पेपर 2 के लिए, उनका अपडेट था दो पालियों में निर्धारित की जाएगी। जब आप Admit Card Download करेंगे तो प्रॉपर उस पर जानकारी छप के आएगी कब आपको एग्जाम है, कहाँ एग्जाम है, कैसे है, तो ये सब आप चेक कर लीजिएगा। लेकिन अभी हम बात कर लेते हैं कि Admit Card किस वेबसाइट पे आएगा। आपके पास दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन है secondary dot Bihar board online dot com की वेबसाइट से आप जो है अपना Admit Card को डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स वाले ऑप्शन में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। यहीं पे जिस प्रकार से यहाँ देखिए आया था स्टेट पेपर 1 के लिए Admit Card, यहीं पे इस प्रकार से ऊपर में बनेगा पेपर 2 के लिए। दूसरा आपके पास ऑप्शन है कि DS HELPING FOREVER, आप गूगल में जाएंगे सर्च करेंगे ना DS HELPING FOREVER, तो वहां पे आपको एक वेबसाइट मिलेगा D S helping forever dot com. वहां पे आप क्या करेंगे, जानकारी को लिख के सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे Bihar STET Admit Card, यहाँ आप भी लिख सकते हैं बिहार स्टेट, ठीक है ना, या स्टेट आप लिख सकते हैं सिर्फ, या बिहार स्टेट भी लिख सकते हैं। जैसा आप इतना स्टेट लिखेंगे ना, आपके सामने इस प्रकार से Admit Card Download करने का जो है एक पेज ओपन होगा। आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे सारी जानकारी को पढ़ पाएंगे और जो भी अपडेट आया हुआ है उसको आप पढ़ पाएंगे। और, और नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है ना इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप जो है Admit Card को डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये फ्रेंड जो है अपडेट है, जिसे Admit Card आएगा हम आपको प्रॉपर वीडियो भी बना के बता देंगे। फिलहाल के लिए फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। आपको कोई भी डाउट्स है, comment है, comment बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।